नमस्कार दोस्तों, Technical Edu Skill में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको whatsapp image से प्रिंट आउट करना बताएंगे कि whatsapp image को जो है आप कैसे प्रिंट आउट करेंगे। सबसे पहले हम आपको कुछ जानकारी दे दें कि अब तक आप जो है फ़ोटोशॉप से यूज करते होंगे, क्योंकि फ़ोटोशॉप जो है फ़ोटो एडिटर है, सबसे बढ़िया जो है उसी से एडिट होता है और जितना आप बेहतर बना सके इमेज को आप फ़ोटोशॉप यूज करके कर सकते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर एक सिस्टम में फ़ोटोशॉप इंस्टॉल रहे, और इंस्टॉल भी रहता है तब भी आपको फ़ोटोशॉप के बारे में जानकारी होनी चाहिए, तभी जो है आप किसी भी इमेज फाइल को या whatsapp image जो मिलता है, कोई भेजता है आपके पास, तो उसको अगर प्रिंट आउट करना चाहते हैं तो आप जो है अगर फ़ोटोशॉप का यूज करते हैं तो काफ़ी बेहतर आप प्रिंट आउट कर पाएंगे। लेकिन अगर किसी सिस्टम में नहीं है, अगर फ़ोटोशॉप अगर है भी, अगर आपको नहीं पता है तब भी आप उसका यूज नहीं कर पाएंगे। लेकिन जो हम आपको तरीका बताएंगे उससे आप बिल्कुल आसानी से जो है किसी भी इमेज फाइल को काफ़ी बेहतर तरीके से प्रिंट आउट कर लेंगे और जो धुंधला जो रहता है, जो पिक्सल, उसको हाईलाइट भी कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्या करना है आपको, जैसे ये मेरे पास एक इमेज फाइल है, आप इसको जब देखेंगे तो ये देखिए काफ़ी धुंधला है, ये बहुत बेहतर तरीके से नहीं दिख रहा है। अगर इसको प्रिंट आउट करते भी हैं तो प्रिंट आउट जो है बिल्कुल ख़राब आएगा। तो इसको क्या करना है आपको, इमेज फाइल को जो है ओपन कर लेना है, पेंट में कर लीजिए या पेंट में ना भी करें तब भी जो है राइट क्लिक करके यहाँ पे कॉपी प्रेस कर लीजिए। ठीक है, कॉपी प्रेस कर लिए। उसके बाद कॉपी प्रेस करने के बाद जो है आपको खोलना है सीधे Ms word. आपको कैसे खोलना है, विंडोज आर प्रेस करेंगे, फिर वहाँ पे विनवर्ड टाइप करें, या तो फिर शॉर्टकट में जो है अगर Ms word है तो वहाँ से आप Ms word को ओपन कर लीजिए। यहाँ पे उस इमेज को जिसको आपको प्रिंट आउट करना है उसको जो है आप यहाँ पे पेस्ट कर लीजिए। देखिए हमने इसको पेस्ट कर लिया। अब ये चीज़ें जो है आपको करना क्या है, जैसे ही आप इस पिक्चर के ऊपर क्लिक करते हैं तो एक जो है Ms word में फॉर्मेट जो है इसका आ जाता है, फॉर्मेट टूल, पिक्चर टूल का। इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक करेक्शन, कलर और बाकी सारे चीज़ें हैं। इसमें जो है आपको करेक्शन पे क्लिक करना है। करेक्शन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको इसमें राइट साइड अगर लेके जाएंगे तो वो उसका प्रीव्यू कुछ दिखेगा। तो आपको करना है इसमें प्रीव्यू, और जो आपको बेहतर लगे, जिससे कि आपको लग रहा है कि ये दिख जाएगा, तो उस पर आप क्लिक कर लीजिए। जैसे हमको लग रहा है कि ये ठीक है या ये भी कुछ बेहतर है या यहाँ से भी हम कर सकते हैं, इसको आप क्लिक कर लीजिए। और उसके बाद अभी भी देखिए पहले से कुछ बेहतर हो गया है। अब यहाँ पे आना है आपको, पिक्चर करेक्शन ऑप्शन, या उसके बाद यहाँ पे भी आप जाएंगे तो यहाँ पे देखिए काफ़ी बेहतर हो गया। देखिए पहले जो इमेज है और इसका और इसमें कितना अंतर हो गया। देखिए जो पिक्सल जो बैकग्राउंड में है वो सीधे हाईलाइट हो गया है। इस पे करेंगे या तो पिक्चर करेक्शन ऑप्शन में भी जा सकते हैं। यहाँ से आपको सॉफ्टवेयर को जो है लगभग एट्टी नाइन्टी परसेंट आपको बढ़ा देना है इसको परसेंट में। देखिए ये हंड्रेड परसेंट हमने कर भी लिया। अब इस पिक्चर को देखिए जो अभी शुरू में हम पेस्ट किए थे वो और अभी कितना फ़र्क हो गया है। इसको भी आप चाहें तो इस पिक्चर पर क्लिक करके यहाँ पे कलर में जाएंगे और यहाँ ब्लैक एंड वाइट है, इसको अगर आप क्लिक कर देते हैं तो जो चूँकि वाइट पिक्सल प्रिंट आउट में नहीं आता है, जो ब्लैक हो या कोई दूसरा पिक्सल कलर हो वो आपका प्रिंट आउट में आता है। अगर आप इसको प्रिंट आउट करेंगे तो हमें लग रहा है कि जो पहले पुराना वाला जो पिक्चर था वो और इसमें काफ़ी अंतर हो गया है। तो आप जो है सिर्फ Ms word का उपयोग करके किसी भी इमेज को यानी whatsapp image को आसानी से प्रिंट आउट कर पाएंगे, वो भी काफ़ी बेहतर तरीके से। चूँकि हमारे पास जो है Ms word हर एक सिस्टम में मिल जाएगा और जिसके पास सिस्टम है उसको hundred percent Ms word के बारे में जानकारी रहता ही रहता है। लेकिन अगर आपके पास अगर फ़ोटोशॉप भी है और नहीं भी है तो वहाँ पे काफ़ी दिक्कत आएगी, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि फ़ोटोशॉप के बारे में सबको जानकारी हो, क्योंकि उसके लिए भी एक आपको ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी या उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए, तभी आप किसी भी इमेज को प्रिंट आउट कर पाएंगे। तो ऐसे आप सीखे हैं कि किसी भी इमेज को जो है Ms word के माध्यम से जो है इसको आप आसानी से प्रिंट आउट करेंगे और प्रिंट आउट करेंगे भी तो काफ़ी बेहतर तरीके से कर पाएंगे। इसको और भी चाहें तो हम बेहतर बना सकते हैं, ब्लैक एंड वाइट थोड़ा बहुत चेंज करके। अभी देख रहे हैं और भी इसको खूबसूरत बनाया जा सकता है। देखिए ये कुछ बेहतर है क्योंकि ब्राइटनेस जो है थोड़ा सा ज़्यादा है, कॉन्ट्रास्ट बीस परसेंट पे है, तो ये प्रिंट आउट में आ जाएगा। इस प्रकार से आप किसी भी इमेज को सिर्फ और सिर्फ Ms word टूल यूज करके और आसानी से प्रिंट आउट कर सकते हैं। ये ज़्यादातर उन लोगों के लिए दिक्कत होती है कि कहीं से कोई पिक्चर आता है, कोई जैसे कोई आधार कार्ड मिल जाता है आपके पास, भैया इसको प्रिंट आउट करो। कहीं आप लेके जाते हैं वहाँ पे आधार कार्ड जैसे प्रिंट आउट करेंगे तो पूरा ब्लैक ब्लैक आ जाएगा, कुछ दिखेगा ही नहीं। तो इसके माध्यम से कम से कम बहुत तो नहीं कर सकते हैं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि सबसे बेहतर आप कर सकते हैं, क्योंकि फ़ोटोशॉप जो है इसके लिए एडिटिंग टूल है, फ़ोटो का आ, सबसे बेस्ट जो है आप उससे यूज कर सकते हैं। लेकिन Ms word का यूज करके एकदम थोड़े से कम समय में ही, क्योंकि फ़ोटोशॉप से करेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा समय लग सकता है आपको उसको बेहतर बनाने के लिए, लेकिन सिर्फ अगर Ms word का यूज करते हैं तो बहुत जल्द, मुश्किल से आप 20 से 30 सेकेंड के अंदर अंदर जो है किसी भी फ़ोटो को आप बढ़िया से बना लेंगे और उसको आसानी से प्रिंट आउट में ला लेंगे।
तो उम्मीद करते हैं कि इस ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए। अगर अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you for watching video. Have a nice day.